Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये पोशाक बनाएंगे। ये हमने अस्तर के फैब्रिक से बनाई है। इसे बनाना बहुत ही ईजी है। हमने बहुत ही सिंपल वे में सभी साइज़ के लिए मेजरमेंट भी बता दी है वीडियो में, तो आप इसे ईजिली बना लेंगे। ये देखिए, ये है इसकी पैंट और ये है ऊपर की शर्ट और साथ में आएगी ये कैप। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50 या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी ड्रेस। ये देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे ये फैब्रिक ले लिया है। ये हमने अस्तर का फैब्रिक लिया है, हम इसी से बनाएंगे। और ये हम सात नंबर के kanhaji की पोशाक बना रहे हैं। सात नंबर के kanhaji के लिए ये जो लंबाई है इसकी, ये हमने छः इंच और ये चौड़ाई जो है वो हमने आठ इंच रखी है। अब हम सभी साइज़ के लिए मेज़रमेंट देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे लिख दिया है। सबसे पहले हम ये जो लंबाई है वो देखेंगे सभी साइजेस के लिए। तो देखिए, ज़ीरो साइज़ के लिए हमें ढाई इंच रखनी है, एक नंबर के लिए तीन इंच, दो नंबर के लिए साढ़े तीन इंच, तीन नंबर के लिए चार इंच, चार नंबर के लिए साढ़े चार इंच, पाँच नंबर के लिए पाँच इंच, छः नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच, सात नंबर के लिए छः इंच, आठ नंबर के लिए साढ़े छः इंच, नौ नंबर के लिए सात इंच और दस नंबर के लिए साढ़े सात इंच। अब हम इसकी ये चौड़ाई देखेंगे सभी साइजेस के लिए। तो ज़ीरो साइज़ के लिए हमें रखनी है साढ़े चार इंच, एक नंबर के लिए पाँच इंच, दो नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच, तीन नंबर के लिए छः इंच, चार नंबर के लिए साढ़े छः इंच, पाँच नंबर के लिए सात इंच, छः नंबर के लिए साढ़े सात इंच, सात नंबर के लिए आठ इंच, आठ नंबर के लिए साढ़े आठ इंच, नौ नंबर के लिए नौ इंच और दस नंबर के लिए साढ़े नौ इंच। दोनों हमारा आधा आधा इंच बढ़ता चला जाएगा, चाहे आप जितनी साइज़ तक चले जाएं, लंबाई और चौड़ाई दोनों। अब हमें क्या करना है, यहाँ से ऐसे फोल्ड करके और इसे हम यहाँ से कट कर देंगे। ये जो हमारा लंबाई वाला हिस्सा है छः इंच वाला, इसे हमने ऐसे फोल्ड किया और यहाँ से कट करके अलग करेंगे। चलिए कट करते हैं। ये देखिए, ये हमने इसे कट कर दिया है, दो पीसेस में कर दिया। अब क्या करेंगे, इसे हम बीच से फोल्ड कर देंगे। ये हमने फोल्ड किया, ये देखिए, एक बार और फोल्ड करेंगे। इस बार हमें यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा रखना है। ये देखिए, कुछ इस तरह से ये वाला हमारा हाफ इंच एक्स्ट्रा रहेगा। और यहाँ से हम आर्म होल कट करेंगे, पतली सी आर्म होल कट करनी है हमें। ये देखिए, ये ऐसे करके अगर मैं खोल के दिखाऊं तो ये देखिए कुछ इस तरह का कट हुआ है, ये ऐसे करके। ये हमारा फ्रंट का पल्ला होगा यहाँ से यहाँ तक, और ये ऐसे हमारा बैक का पल्ला होगा। हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा इसलिए रखा है जिससे ये दोनों एक दूसरे के ऊपर ऐसे करके आए। ये देखिए ऐसे चढ़ के आएगा एक दूसरे के ऊपर। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें सेप देनी है, ऐसे ऐसे वाली सेप देंगे। तो इसे फोल्ड करते हैं और यहाँ पे हम सेप दे देते हैं। बहुत ही आसान सा तरीका है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। बस यहाँ पे ऐसे करके हल्का सा कट कर दिया। ये देखिए अब ये हमारी कुछ इस तरह की शेप आई है। मैं आपको खोल के दिखाऊं, ये देखिए कोई दिक्कत नहीं होगी आपको करने में, बहुत आराम से आप कर लेंगे। अब हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। कैसे सिलाई लगाएंगे, ये देखिए यहाँ से ऐसे सिलाई लगाते हुए आएंगे, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, ऐसे, यहाँ से यहाँ, ये पूरा यहाँ से यहाँ, यहाँ तक। बस इतना दूर हम सिलाई नहीं लगाएंगे और पूरे पे हमें सिलाई लगानी है। और हमने यहाँ पे एक चीज़ और किया है, ये देखिए ये स्ट्रिप बनाई है। आपको क्या करना है, एक इंच चौड़ाई का फैब्रिक लेना है, इधर से फोल्ड किया, इधर से फोल्ड किया और फिर दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख के और ऐसे पतली सी स्ट्रिप बना लेनी है। और इसके दोनों साइड हमने सिलाई लगाई है। इसमें से हम यहाँ पे लगाएंगे, तो मैं बताती हूँ आपको कि कितना कितना इंच कट कर लें आप। ये देखिए इसमें से हमने दो स्ट्रिप कट कर ली। आपको इसे कैसे कट करना है, अगर आप देखिए डबल करें तो ये आर्म होल पे आ जा रहा है पूरा, ऐसे करके इतना बड़ा कट करना है। हम इसे कैसे लगाएंगे, यहाँ से देखिए डायरेक्ट ऐसे यू बना देना है। हमें वी नहीं बनाना है कि एक दूसरे के ऊपर ऐसे चढ़ा दिया, ऐसे नहीं करना है। बस ऐसे ही डायरेक्ट यू बना के और यहाँ पे हमें रख के सिलना है। और इसे हम कैसे सिलेंगे, ये देखिए एक पल्ले को पहले आप हटाएं और यहाँ पे ऐसे और यहाँ पे ऐसे रख के इसे सिल लें। तो चलिए पहले मैं ये स्ट्रिप ही सिल देती हूँ, फिर दिखाऊंगी आपको, फिर हम इसे ज्वाइंट करेंगे। तो पहले हम ये स्ट्रिप लगा लेते हैं यहाँ पे। ये देखिए हमने यहाँ पे दोनों को रख के सिल दिया। यहाँ से थोड़ा थोड़ा सा गैप रखा है मार्जिन के लिए। अब हम क्या करेंगे, अपने इस वाले फैब्रिक को लेंगे, इसके ऊपर रखेंगे और अभी जैसे मैंने आपको बताया ऐसे करके सिलाई लगा देंगे। आपको ध्यान देना है कि जब आप यहाँ पे सिलाई लगाएं तो आप ये स्ट्रिप ना सिलें आर्म होल पे सिलाई लगाते वक्त। ये देखिए यहाँ से आपको बचा के सिलाई लगानी है। चलिए हम सिल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी और यहाँ पे हल्की सी जो आपको सिकन देख रही है, ये हमने स्ट्रिप को ऐसे हल्का सा खींचा है, फिर इधर की सिलाई लगाई है, क्योंकि स्ट्रिप को अगर हम खींच के नहीं लगाते तो फिर इसमें हमारी स्ट्रिप सिल जाती। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा बीच वाला हिस्सा है इस पर हमें एक छोटा सा कट लगाना है। कट को हम सिलाई के अंदर ही रखेंगे। ये देखिए बस अब हम इसे पलट देंगे। ये देखिए ये हमारी स्ट्रिप आ जाएगी। बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं गोपाल जी के लिए। इसे हम ऐसे करके निकाल लेंगे।
निकालने के बाद आप इस पर एक बार प्रेस लगा लें। तो चलिए मैं प्रेस लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे हल्का हल्का सा प्रेस लगा दिया है। अब हमने यहाँ पे ये स्ट्रिप ली है, दो इंच चौड़ाई की है। ये देखिए इसे ऐसे बीच से फोल्ड करके प्रेस लगा दिया है और इसकी लंबाई हमने बीस इंच ली है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐसे रखेंगे और प्लेट बनाएंगे कुछ इस तरह से। तो चलिए प्लेट डाल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे प्लेट डाल के दो सिलाई लगाई है और कट कर दिया है एक्स्ट्रा फैब्रिक को। और हम क्या करेंगे, इसे ऐसे सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद यहाँ से एक सिलाई लगा देंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है और यहाँ से क्या किया है, ये देखिए जो हमारा फैब्रिक था यहाँ पे निकला हुआ ऐसे, ये पूरा ऐसे निकला हुआ था, इसे हम ऐसे करके अंदर कर देंगे और एक बार प्रेस लगा देंगे, जिससे ये देखिए जब ये ऐसे आए तो पूरा हमारा अच्छे से शेप पता चले। अब हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे ये वेलक्रो ली है, आप चाहें तो चिट चैट बटन भी लगा सकते हैं, बट मैं यहाँ पे वेलक्रो लगा रही हूँ। एक साइड हम यहाँ पे लगाएंगे और दूसरी साइड हम यहाँ पे लगाएंगे। तो चलिए हम इसे सिल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक दो तीन ब्लैक कलर की बटन लगा दी है और पीछे ये हमारा वेलक्रो लग गया है। ईजिली आप गोपाल जी को पहना सकते हैं। चलिए अब हम पैंट भी बना लेते हैं। तो पैंट के लिए हमने यहाँ पे ये फैब्रिक ले लिया है और इसकी लंबाई और चौड़ाई देख लेते हैं कि कितनी ली है हमने। तो यहाँ पे इसकी ये जो लंबाई है ये हमने छः इंच रखी है। सात नंबर के kanhaji के लिए छः इंच। आप सभी साइज़ के लिए मेज़रमेंट देख लें। ज़ीरो साइज़ के लिए ढाई इंच रखनी है, एक नंबर के लिए तीन इंच, दो नंबर के लिए साढ़े तीन इंच, तीन नंबर के लिए चार इंच, चार नंबर के लिए साढ़े चार इंच, पाँच नंबर के लिए पाँच इंच, छः नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच, सात नंबर के लिए छः इंच, आठ नंबर के लिए साढ़े छः इंच, नौ नंबर के लिए सात इंच और दस नंबर के लिए साढ़े सात इंच। अब हम ये वाली चौड़ाई देख लेते हैं इसकी। तो सभी साइजेस के लिए देख लेते हैं। ज़ीरो साइज़ के लिए रखना है छः इंच, एक नंबर के लिए सात इंच, दो नंबर के लिए आठ इंच, तीन नंबर के लिए नौ इंच, चार नंबर के लिए दस इंच, पाँच नंबर के लिए ग्यारह इंच, छः नंबर के लिए बारह इंच, सात नंबर के लिए तेरह इंच, आठ नंबर के लिए चौदह इंच, नौ नंबर के लिए पंद्रह इंच और दस नंबर के लिए सोलह इंच। हमने यहाँ पे तेरह इंच रखी है और क्या किया, इसे दोनों साइड से ये देखिए फोल्ड करके प्रेस लगाया है। ये हमने हाफ इंच फोल्ड करके इधर से प्रेस लगा दिया, हाफ इंच फोल्ड करके इधर से प्रेस लगा दिया, फिर दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख के प्रेस लगा देंगे। इतना काम करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ से एक सिलाई लगा देनी है जिससे दोनों फैब्रिक ज्वाइंट हो जाए। चलिए सिलाई लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब हमें यहाँ पे इलास्टिक लगाना है, ये हमारी कमर होगी। तो सभी साइज़ के लिए मेज़रमेंट देख लेते हैं। जो हमने चौड़ाई रखी थी वही वाली मेज़रमेंट होगी जितनी भी। अब मैं आपको बता देती हूँ जिससे किसी को कन्फ्यूज़न ना हो। तो देखिए ज़ीरो साइज़ के लिए रखना है ढाई इंच, एक नंबर के लिए तीन इंच, दो नंबर के लिए साढ़े तीन इंच, तीन नंबर के लिए चार इंच, चार नंबर के लिए साढ़े चार इंच, पाँच नंबर के लिए पाँच इंच, छः नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच, सात नंबर के लिए छः इंच, आठ नंबर के लिए साढ़े छः इंच, नौ नंबर के लिए सात इंच और दस नंबर के लिए साढ़े सात इंच। इतनी लंबाई का हमें अलास्टिक कट करना है। और कट करने के बाद क्या करेंगे, तो ये मेरे kanhaji सात नंबर के, मैं यहाँ पे छः इंच लंबाई का अलास्टिक कट करूँगी और उसे खींच के हमें यहाँ कमर पे लगा देना है। लगाते वक्त आपको ध्यान देना है कि थोड़ा सा नीचे से लगाएं, बहुत ऊपर से ना लगाएं, जिससे हमारा इलास्टिक दिखने न लगे। चलिए हम लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ कमर पे इलास्टिक लगा दी है और हमने दो सिलाई लगाई है। अगर आप एक सिलाई भी लगा के लगाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे ऐसे बंद करेंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे। चलिए सिलाई लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से ऐसे पकड़ के इसे बराबर करेंगे और बराबर करने के बाद यहाँ पे एक छोटा सा कट लगाएंगे मार्क के लिए। ये हमने मार्क लगाया। अब क्या करना है, ये जो हमने सिलाई लगाई है इसे इस मार्क से मिलाएंगे। मिलाने के बाद यहाँ से ऐसे वी शेप में सिलाई लगाएंगे, ऐसे वी शेप में। चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये सिलाई लगा दी है। अब यहाँ से हम इसे कट कर देंगे, थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए कट कर देना है। ये देखिए बहुत आसान सा तरीका है, आप इजीली बना लेंगे अपने गोपाल जी के लिए, कोई दिक्कत नहीं होगी बनाने में। ये देखिए हमने कट कर दिया, बस इसे सीधा कर देंगे, हमारी पैंट भी रेडी है। ये देखिए कुछ इस तरह की पैंट आ गई और ये ऊपर से आ जाएगी इसकी टॉप। ड्रेस तो हमारी हो गई। अब हम कैप बना लेते हैं। तो कैप के लिए देखिए हमने इतना बड़ा फैब्रिक लिया है, कुछ इतना बड़ा है। इसे हटाते हैं। हम क्या करेंगे, और एक और हमने यहाँ पे इतना बड़ा फैब्रिक लिया है। सबसे पहले हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हमें एक बार और फोल्ड करना है। ये देखिए हमने फोल्ड किया। अब इस पर हम मार्क करेंगे। तो मैं दिखाती हूँ आपको कैसे मार्क करना है। ये जो हमारी कैप में आगे से निकला होता है पहले हम वो बनाएंगे। तो यहाँ से एक सिलाई लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी। अब हम क्या करेंगे, और सिलाई लगाने के बाद देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट कर दिया है। अब हमें इसे पलट देना है, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए आसानी से पलट गया। इसे हम अच्छे से निकाल लेंगे और निकालने के बाद हम इसके ऊपर एक बार प्रेस लगा लेंगे जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। चलिए प्रेस लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं क्या करना है। ये हमने इसके ऊपर प्रेस लगा दिया। अब क्या करेंगे, ये देखिए इसको लेंगे और यहाँ पे ऐसे करके इसे रखेंगे और इसे ऐसे पलट के यहाँ से एक सिलाई लगा देंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी। अब हम इसे पलट देंगे। ये देखिए ऐसे करके ये पलट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये हमने इसे पलट दिया।
ये देखिए कुछ इस तरह का आएगा। अब हमें क्या करना है, इसी से को यहाँ पे ऐसे रखेंगे और रखने के बाद यहाँ से ऐसे राउंड शेप में एक सिलाई लगा लेंगे। जिस शेप में ये ऊपर है हमारा, उसी शेप में यहाँ पे सिलाई लगानी है। चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया। अब क्या करेंगे, इसे ऐसे पलट देंगे। ये हमने पलट दिया और अब ये कैप वाले हिस्से को हमें क्या करना है, यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे एक सिलाई लगा देनी है। चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। चलिए अब हम इन्हें पोशाक पहना लेते हैं। तो सबसे पहले हम ऊपर की शर्ट पहनाएंगे, ये देखिए। और ये जो नैपी गोपाल जी ने पहनी है, इसकी वीडियो भी अपलोडेड है चैनल पे, इसका लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से ये ईजिली बंद हो जाएगी। और अब पैंट भी पहना लेंगे। आप चाहें तो सिर्फ नैपी और ये ऊपर की टॉप पहना सकते हैं, तो भी बहुत ही अच्छा लगेगा और kanhaji भी कंफर्टेबल रहेंगे। ये हो गया। चलिए मैं इन्हें बाल लगा के कैप लगा देती हूँ, फिर सामने से आपको दिखाती हूँ कि कैसी लग रही है ड्रेस इनके ऊपर। ये देखिए ये बैक से कुछ इस तरह की आएगी और फ्रंट से आप देख लें कुछ इस तरह की आएगी, बहुत ही सुंदर लगेगी। अब क्या करना है, यहाँ से बाल लगा के और हमें कैप लगा देनी है। अगर आप कैप लगाना चाहें तो लगाएं, नहीं लगाना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए ये कुछ इस तरह की आएगी। चलिए मैं दिखाती हूँ सामने से। ये देखिए हमने यहाँ पे ये पोशाक पहना दी है, बहुत ही अच्छी लग रही है। ये देखिए। सो फ्रेंड्स, आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। So thank you friends, thank for watching.